1924 में कैवेल धामा योगा साउसा की सापना लोनावला में स्वामी कैवेल लंदा द्वारा की गई थी योगा के जरी एक सोशल बदलाओं लाना ऐसा प्रया से साउसा पिछले कई सालों से करती आ रही है इतना ही नहीं बलकि इस सउसा द्वारा एक योगा कॉलेश की सापना भी की गई है जहाई युवाउं को भारी मात्रा में योग की जानकरी दी जाती है इस सउसा का लक्ष केंदर केवल युवाउं की और है ये योगा को योगा का महत्व समझाय जाए जाए और योगा की जानकरी दी जाए तो उसके जरीए पूरे देश में योगा की जानकरी तता उसका महत्व सभी तक पहुंच सकता है ऐसा कहना है कैविल धामा योगा संसा के प्रवक्ता सुबोत्तिवारी का ये सबस्ता दिनांग 27-37 डिसेंबर तक महाराष्ट के लोड़ाला शेत्र में साथवे अंतराष्ट ये परिशत युवाओं के लिए आईजित करने वाली है इस परिशत के जरी युवाओं को प्राचिन संसुल से जुडाने का प्रयास भी किया जाएगा मेरा नाम सुबोत तिवारी है और मैं ये अंतराष्ट के सम्मेलन का कन्वीनर हूँ हम लोग की हमाला उदेश प्रेस का ये है कि जादा से जादा लोगों को तक ये जानकारी पहुचा सके कि 27 से 30 दिसंबर 2012 में कैवले धाम लोनावला में एक अंतराष्ट के सम्मेलन योग और युवक प्राचिन और नई परंपराओं पर हो रहा है जिसमें हमारी कोशिश ये है कि जादा से जादा युवकों तक योग का संदेश हम पहुचा सके हाँ जब आप लोग इस सम्मेलन की पूरी जानकारी देखेंगे जो हमारे वेबसाइट पर उपलब्ध है कैवले धाम की तो देखेंगे कि हमारा उद्देश यही है कि योग का प्रभाव युवक पर मानसिक और शाररिक रूप से क्या होता है और इसको वैद्नियानिक अनुसंधान के रूप में और दार्शनिक मतलब साइंटिफिक और फिलोसफी के रूप में पहुचाना चाहते हैं तो कि आजकल हम लोग यह देख रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा युवकों को इसमें इंट्रेस्ट है और सही मार्ग दरशन दें ऐसी हमारी आशा है इस सद्राश्टे कमेर्स को सभी आ सकते हैं लेकिन हमारा हर कॉंफरेंस में ऐसा एक उद्श होता कि एक किसी शेत्र में हम लोग ज्यादा ध्यान दें तो इस बार हम लोगों की ऐसी इच्छा थे कि युवकों को डिस्ट्रिकोन रखा जाए इसलिए सब लोग सम्मिलित होंगे लेकिन युवकों पर ज दसक्षे जादा हम लोगों का ये प्रैत में रहा है कि योग हम युगों में पहुचाएं ये एक मात्र संस्था है भारत में जिसको मिनिस्ट्री ओव एचारडी जो हुमन रिसोर्स डेवलप्मेंट है उससे ग्रांट मिलती है तो इसलिए हमारा और मिनिस्ट्री का यही है कि योग को यंगर जनरेशन में पहुचाया जाए एक बार वो सीख लेते हैं तो उनको जिन्दगी बर उनके पास रहे